हाय वीवर्स, आज हम देखेंगे कि ओवेरियन सिस्ट जो है वो उसका पार्ट सेकंड देखेंगे। पार्ट फर्स्ट हम कल देख चुके हैं कि इसके कॉजेज़ क्या होते हैं होने के, इसमें क्या डिफरेंट होता है, ओवेरियन सिस्ट और ओवेरियन कैंसर में क्या फ़र्क है, और ये हमने सब देखा था। अगर ये बस्ट हो जाती है यानी कि ये क्रैक हो जाती है ओवेरियन सिस्ट तो क्या होता है, ओवेरियन सिस्ट होती क्या है, उसके टाइप क्या होता है, ये कल हमने देख लिया था। ठीक है, तो वीडियो लेंदी हो रहा था इसलिए मैंने इसको दो पार्ट में बनाया है, तो क्योंकि इम्पॉर्टेंट है तो इसको मैं चाह रही थी कि कुछ भी इसमें से मैं मिस नहीं करना चाह रही थी, इसलिए दो पार्ट में बनाया। तो चलिए आज पार्ट सेकंड देखते हैं। ठीक है, तो आज हम इसमें क्या देखेंगे कि <clears throat> ओवेरियन सिस्ट में मतलब कौन ऐसे लोग हैं जो इसके रिस्क में आते हैं, किनको ये होता है, और इसका पता कैसे लगाएंगे कि ओवेरियन सिस्ट ही है, या फिर इसको कैसे ट्रीट कराएंगे अगर हो गई है तो क्या सर्जरी इसके लिए सही रहेगी, इस तरीके से हम आज देखेंगे। ठीक है, तो जो ओवेरियन सिस्ट का जो रिस्क फैक्टर किन लोगों को ये हो सकती है, सबसे पहले तो एज होता है इसमें कि ये उन लोगों को कॉमन होती है, मतलब उन लोगों में जो होती है ये किसको होती है, जो मेंस्ट्रुअल साइकिल जिनको आता है, ओवेरियन जो ये get ovarian cyst when you have a menstrual cycle, यानी कि जिनको मेंस्ट्रुअल साइकिल का भी एज है उनको ये हो रही है, तो उनको ये ज़्यादा चांसेस हैं सिस्ट बनने के, और उनको कम चांसेस है सिस्ट बनने के जो अभी बहुत ही ज़्यादा टू यंग है, बहुत अभी छोटे हैं और उनको जो है मेंस्ट्रुअल पीरियड होता है, और जो आफ्टर मेनोपॉज भी चांसेस कम होते हैं क्योंकि अब मेंस्ट्रुअल साइकिल बंद हो चुका होता है तो उस समय भी ये चांसेस कम होते हैं। ठीक है, और हार्मोनल प्रॉब्लम जिनको होती है वो भी एक रीज़न है इसका होने का कि जो ओवेरियन सिस्ट होती है ज़्यादातर ये जब किसी को मेडिकल कंडीशन यानी कि कोई बीमारी है तो उनको ये ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो जिस क्योंकि वो बीमारी की वजह से क्या होता है, जो उसके हार्मोनल जो हार्मोन होते हैं वो अफेक्ट करते हैं, यानी कि वो प्रभावित होते हैं। ठीक है, जैसे कि उनको फिर क्या हो जाएगा अगर ये हार्मोन प्रभावित हो गया है, अब उनके मेंस्ट्रुअल साइकिल में इफेक्ट पड़ रहा है, हार्मोन डिस्टर्ब हो रहे हैं, तो फिर उससे क्या होगा कि ओवेरी ये जो पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम जो होता है वो हो जाता है। अब पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम हम ऑलरेडी प्रीवियस पार्ट में पढ़ चुके हैं, और और पहले जो आजकल मैं डिजीज़ कंडीशन आपको बता रही हूँ उनमें भी आ चुका है, आप देख सकते हैं। ठीक है, अभी ओवरी का, अभी जो हमने ओवेरियन सिस्ट पार्ट वन में ये बताया था कि क्या होता है करके। ठीक है, फिर है टेकिंग फर्टिलिटी ड्रग। देखो पॉलीसिस्टिक एक बार बता देती हूँ, क्या पता किसी ने ना देखा हो, तो मैंने देखा, मैंने क्या बताया था कि जो पॉलीसिस्टिक का मतलब होता है ज़्यादा सिस्ट होना, पॉली मतलब ज़्यादा, सिस्ट मतलब वही सिस्ट का फॉर्मेशन कि जो बलून लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसमें पानी फिल्ड होता है ना, फ्लूइड बना होता है, तो वो भी किस टाइप का होता है वो इन्वेस्टिगेशन से पता चलता है। तो वो ओवरी में जो इमेच्योर जो ओवरी में एग बन रहा होता है उसके साथ ये ढेर सारी सिस्ट भी बन जाती हैं। ठीक है, तो ये इसी इस समय बन जाती हैं, और वो जब वो बर्स्ट नहीं हो पाते हैं ओवुलेशन के टाइम में, अंदर ही रह जाते हैं ड्यू टू एनी रीज़न, तब ये क्या होता है, ये वाली प्रॉब्लम आती है। तो एक बार आप अच्छी से और उससे जो मैंने समझाया समझ सकते हैं। ठीक है, प्रीवियस पार्ट में तो जो है टेकिंग फर्टिलिटी ड्रग, अब कुछ लोग जो होते हैं, कुछ ये वाली ड्रग ले रहे होते हैं फर्टिलिटी की, जैसे कि क्लोमीफेन करके कोई मेडिकेशन है जो ये क्लोमिड करके नाम से आएगी, वो भी क्या करती है ओवुलेशन को, पीरियड को इंक्रीज करेगी, जिससे कि क्या रिस्क बनेगा फर्टिलिटी का, ये सॉरी इसका ओवेरियन सिस्ट का रिस्क बढ़ जाता है, ठीक है। प्रेगनेंसी में ओवेरियन का रिस्क इसलिए बढ़ जाता है क्योंकि यहाँ पे क्या होता है ओवुलेशन जो मतलब वहाँ पे वो ओवुलेशन टाइम पे सिस्ट बनी थी, फॉर्म ड्यूरिंग ओवुलेशन सिस्ट बनी, लेकिन अब वो क्या हुआ ओवरी में बनी थी, तो अब प्रेगनेंसी जब उसको मेंस्ट्रुअल होता आउट हो, मेंस्ट्रुअल की संख्या हो जाती है, वो सिस्ट आउट हो जाती है ना, ये बनती रहती निकलती रहती है, मेंस्ट्रुअल आता रहता है तो। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ प्रेगनेंसी में मेंस्ट्रुअल रुक गया, मेंसेस रुक गया उसका, तो वहीं पे वो अंदर ओवरी के अंदर रह गया क्या, वो जो सिस्ट बन रही थी, ठीक है। तो इसलिए ये भी एक रीज़न होता है, थ्रू आउट द प्रेगनेंसी रहेगी फिर वो सिस्ट और सिस्ट के रूप में फॉर्म हो जाएगी, ठीक है। तो ये form during ovulation may stay on your ovary, जो कि ओवरी के अंदर स्टे रहती है, और आफ्टर प्रेगनेंसी क्या होती है ये आ, मतलब थ्रू आउट द प्रेगनेंसी वो बनी रहती है और सिस्ट का फॉर्म, सिस्ट के फॉर्म में ये चेंज हो जाती है, सिस्ट बन जाती है, ठीक है। और ये जो एंडोमेट्रियो, जो एक रीज़न ये भी है एंडोमेट्रियोसिस, जो कि मैं ऑलरेडी प्रीवियस पार्ट में समझा चुकी हूँ, तो उसमें भी ओवेरियन सिस्ट बनने के चांसेस होते हैं। सीरियस पेल्विक इन्फेक्शन होता है जब, तो उसमें भी क्या होता है, अब इन्फेक्शन है तो वो इन्फेक्शन ओवरी तक जाएगा, स्प्रेड हो जाएगा, बढ़ जाएगा, वहाँ तक पहुँच जाएगा, तो जिसकी वजह से क्या होगा, ओवरी में सिस्ट भी हो सकता है, ठीक है। फिर उसके बाद है प्रीवियस ओवेरियन सिस्ट, अगर कभी उसको पहले ओवेरियन सिस्ट रहा हो पहले, तो बहुत चांसेस हैं कि उसको फिर दूसरी भी या तीसरी भी और अदर ओवेरियन सिस्ट भी बनने के चांसेस हो। अब ओवेरियन सिस्ट क्या डेंजर हो सकती है, एक क्वेश्चन आ रहा होगा दिमाग में, तो ये इसका आंसर होगा नहीं। इसका आंसर क्या है, नहीं, ये ओवेरियन सिस्ट नहीं होती तब तक नहीं होगी जब तक कि इसके आगे के कुछ अभी हम देखेंगे सिम्टम कुछ चेंज नहीं हो जाते हैं, ठीक है। कुछ पीपल को जो होता है ओवेरियन सिस्ट कॉम्प्लिकेशन कर सकती हैं, लेकिन डेंजर नहीं होती है। कॉम्प्लिकेशन मतलब जटिलताएँ हो जाती हैं उनमें सिस्ट के साथ साथ, जैसे कि उनके कॉम्प्लिकेशन अगर उनको हो जाते हैं तो फिर क्या ज़रूरत होती है उनको, सर्जरी की ज़रूरत होती है, ठीक है। It get bigger, अगर वो बहुत अगर बड़ी हो जाती है फाइव से लेकर टेन सेंटीमीटर्स तक, तो जैसे एक ग्रेप के ग्रेप से लेकर नींबू जो होता है, कागज़ी नींबू, वहाँ तक वो हो जाती है, तो फिर उसके चांसेस हो जाते हैं, यानी कि बढ़ जाती है, छोटे से बड़ी फॉर्म में हो जाती है, तो फिर सर्जरी की ज़रूरत उसको हो सकती है। और अगर कोई कॉम्प्लिकेशन भी इसमें हो जाते हैं, ये कॉम्प्लिकेशन जटिलताएं जैसे कि इनफर्टिलिटी हो सकती है और भी कुछ हो सकता है, ओवेरियन सिस्ट के कॉम्प्लिकेशन उसमें हो जाते हैं, ठीक है, अगर ओवेरियन ये है तो। फिर ओवेरियन टॉर्जन, ओवेरियन टॉर्जन भी हो सकता है। टॉर्जन का मतलब मुड़ जाना इस तरीके से, ठीक है। अगर जो सिस्ट होती है वो बड़ी हो जाती है साइज में, जैसे मैंने अभी बताया, तो क्या होगा कि जो वो ओवरी को भी मूव कर देगी, यानी कि ओवरी को हिला देगी अंडाशय को, और उसको ट्विस्ट कर देगी, यानी कि उसको मोड़ देगी, ठीक है। तो जो ओवरी होती है वो क्या हो जाती है, मुड़ जाती है, हिल जाती है अपनी जगह से, तो वो जो ट्विस्टिंग होता है उसको बोलते हैं ओवेरियन टॉर्जन बोलते हैं, ठीक है। और ये बहुत ज़्यादा पेनफुल होता है, बहुत दर्द होता है उसमें वुमेन को, और नोजिया भी होगा, उल्टी आने का मन करेगा उसको, ठीक है।
और उसको जी मचलाएगा, ठीक। और ये जो रप्चर हो जाती है, रप्चर भी एक वो है कि इसमें क्या होता है कि अगर ये ब्रेक हो जाती है, मतलब डेंजर्स की बातें अभी हम पढ़ रहे हैं ना कि क्या ये डेंजर्स हो सकती है, क्या क्या इसमें हो सकता है। अगर ये जब रप्चर हो जाती है, सिस्ट रप्चर हो सकती है, तो उसके वजह से क्या होगा, सीरियस पेन होगा, ब्लीडिंग होगी, specially if they are large, अगर ज़्यादा वो बड़ी हो गई है तब ये और ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करेगी। सेक्स के समय और अदर जो ये जो प्रेशर वाले काम होते हैं उस समय भी ये आ, क्या हो सकती है, बर्स्ट हो सकती है, आ, मतलब फट सकती है, तब ये रप्चर हो सकती है ड्यूरिंग दी सेक्स, या फिर कोई और हैवी वर्किंग कर लोड ले रहा है या कोई और काम कर रहे हैं तो ये बर्स्ट हो जाएगी। तो ये जो रप्चर सिस्ट होती है समटाइम ये क्या होती है, अपने आप ही हील हो जाती है, अपने आप ही ठीक हो जाती है, लेकिन कभी कभी इसमें क्या हो जाती है, मेडिकल इमरजेंसी की ज़रूरत पड़ जाती है, क्योंकि ज़्यादा सीरियस जो सिम्टम होते हैं, लक्षण होते हैं, वो आने लगते हैं, ठीक है। और इन्फेक्टेड ओवेरियन सिस्ट भी होती है, जब इन्फेक्शन जो ये जो सिस्ट होती है, जब ये बर्स्ट होके अगर ये आउट नहीं हो रही है तो ये इन्फेक्टेड भी हो सकती है, ठीक है। तो जो ओवेरियन सिस्ट इन्फेक्ट हो जाएगी तो वो क्या करेगी, मतलब उसको कौन इन्फेक्टेड कर देगा, जब पेल्विक इन्फेक्शन हुआ था और उसके वजह से जो सिस्ट होती है ओवेरियन सिस्ट, वहाँ तक वो इन्फेक्शन पहुँच गया तो वो भी क्या होगी, इन्फेक्टेड हो जाएगी, क्योंकि अब वो एक छोटा सा पानी का गुब्बारा जैसा होता है बना बना हुआ, तो उससे क्या होगा, अब वो जब इन्फेक्टेड हो गई तो वहाँ पे क्या बन गया, एब्सिस बन गया, ठीक है। वो जो सिस्ट के अंदर अब क्या हो गया, एब्सिस हो गया, एब्सिस बनेगा। तो वो एब्सिस क्या हो सकता है, जब सिस्ट बर्स्ट होगी तो वो एब्सिस क्या होगा, वो पूरा डेंजर हो जाएगा। तो जो उसके बैक्टीरिया होते हैं एब्सिस के अंदर, जो इन्फेक्शन होता है उसके अंदर बैक्टीरिया जो होते हैं वो क्या हो जाएंगे, पूरी बॉडी में फैल जाएंगे, जिसकी वजह से क्या होता है, ली, वो लीड करेगा सेप्सिस, यानी कि अब जो वुमेन है उसको सेप्सिस को हो जाएगा और वो क्या होती है, कंडीशन लाइफ थ्रेटनिंग होती है, यानी कि जानलेवा तकलीफ होती है, ठीक है। <coughs> एक्सक्यूज़ मी। अब इसका पता कैसे लगाएंगे ओवरियन सिस्ट का, तो इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले तो डॉक्टर्स इसमें इसका पता लगाने के लिए क्या करती है, पेल्विक एग्जामिनेशन करेंगी उसको पता लगाने के लिए, और उससे कुछ क्वेश्चन पूछने पड़ते हैं जिसके जिसकी ये हुई है कि उसके सिम्टम कैसे है, अदर सिम्टम को भी देखना पड़ेगा, ब्लीडिंग है या मेंस्ट्रुअल साइकिल की हिस्ट्री है, और जो हमने अभी पढ़े थे वो सब उससे क्वेश्चन में देखना पड़ेगा, जिससे वो पता लगाते हैं कि क्या इसको क्या ये है, क्या सिस्ट है। और उसके अलावा जो ये सिस्ट किस टाइप की है, फ्लूइड वाली, फ्लूइड भरी हुई है या ये हार्ड है या ये इसमें फ्लूइड और हार्ड दोनों है, मिक्स है, तो ये सब पता लगा, और फ्लूइड भी है तो वो क्लियर है या ब्राउनिश कलर है, तो ये सब पता लगाने के लिए क्या करना पड़ेगा, उसका डायग्नोज करना पड़ेगा, उसका पता लगाना पड़ेगा कि किस तरीके के, तो उसमें उसको जो होते हैं एक या अदर तरीके के टेस्ट को करवा सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो प्रेगनेंसी टेस्ट है, अगर उसका अगर ये सिस्ट है उसके अंदर और ऐसे लक्षण आ रहे हैं तो पॉजिटिव उसको टेस्ट कराएंगे, क्योंकि इसमें क्या होगा कि अगर पॉजिटिव आ रहा है प्रेगनेंसी टेस्ट तो इसका मतलब है उसको कॉर्पस ल्यूटियम सिस्ट है, जो हमने अभी टाइप भी पढ़े थे ना नम पार्ट वन में, तो कॉर्पस ल्यूटियम के बारे में मैंने बहुत अच्छे से समझाया था, आप समझ सकते हैं कि इसमें होता क्या है, ठीक है। Then pelvic ultrasound, pelvic ultrasound का मतलब होता है कि उसको अल्ट्रासाउंड कराएंगे, उसका यूज अल्ट्रा यूजेज Uses sound waves to make image, ठीक है। पेल्विक अल्ट्रासाउंड कराने में क्या होता है, उसके द्वारा उसको साउंड साउंड वेव्स प्रोड्यूस की जाएंगी उसमें यूट्रस में, और तो यूट्रस और ओवरी में क्या होता है उसमें अच्छे से वो विजुलाइज हो जाएंगी, दिख जाएंगी और कंफर्म हो जाएगा कि उसको किस तरीके का सिस्ट होती है। तो सिस्ट का बिल्कुल पिन पॉइंट पता चल जाएगा कि उसकी लोकेशन वो है कहाँ पे और किस टाइप की वो सिस्ट है, तो उससे डिसीजन लेने में और पता लगाने में इजी हो जाता है। लेप्रोस्कोपी भी एक इसका treatment है, वो डायग्नोज कर सकते हैं इसको। लेप्रोस्कोप को क्या करते हैं, जो एक स्लिम इंस्ट्रूमेंट होता है, यानी कि एक छड़नुमा इंस्ट्रूमेंट होता है, औजार होता है लंबा छड़ीनुमा, उसको क्या करते हैं, उसमें लाइट और कैमरा लगा होता है उसके टिप में, तो उसको क्या करेंगे, बेली थ्रू स्मॉल कट, यानी कि एब्डोमन में एक छोटा सा कट लगाएंगे उसके लोअर एब्डोमन में, और उसको क्या करते हैं फिर ओवरी में उसको पहुंचाते हैं, मतलब उसके, और उसको हम अच्छे से उसकी उसके हेल्प से, लेप्रोस्कोप के हेल्प से ओवरी को देख लेते हैं और उसको रिमूव भी कर सकते हैं। तो ये है। और ब्लड टेस्ट में एक और जो ब्लड टेस्ट है, जैसे कि अगर आ, ये जो पार्शली जब आप if you have, मतलब अगर सॉरी अगर ये है सिस्ट है पर्सन को, तो पार्शियली सॉलिड ये जो ओवेरियन सिस्ट, यानी कि जो ओवेरियन सिस्ट होती है वो जो सॉलिड है अभी, उसको क्या कर सकते हैं, पार्शियली रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें क्या होता है, डॉक्टर जो होते हैं उसके लिए टेस्ट भी कराते हैं, मतलब ओवेरियन सिस्ट जो होती है उसको पार्शियली जो होती है देखने के लिए, अगर उसको है ओवेरियन सिस्ट तो क्या करते हैं उसका, यहाँ पे देख लीजिए, यदि आपके पास आंशिक रूप से ठोस है, मतलब बनी है, जो सॉलिड है, थोड़ी पानी भरा वाला सिस्ट नहीं है, सॉलिड सिस्ट है आपके ओवरी में, तो डॉक्टर उसके लिए कुछ टेस्ट भी कराते हैं, मतलब उसको कंफर्म करेंगे कि कहीं कैंसरस तो नहीं है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, ब्लड टेस्ट करना पड़ेगा, जिसमें कि प्रोटीन का लेवल को चेक करना पड़ता है। तो उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए टेस्ट होता है, उसको बोलते हैं सी ए वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। और वो होता है उसमें कैंसर एंटीजन वन ट्वेंटी फाइव उस मतलब ये भी बोल सकते हैं आप। तो सी ए वन ट्वेंटी फाइव का मतलब होता है cancer antigen one twenty five, full form उसका, ठीक है। तो उसमें कैंसर को देखने के लिए ये टेस्ट कराना पड़ता है, ठीक है। अब ये जो वुमेन है जिनको कि ओवेरियन कैंसर की जो हाई रिस्क में कौन वुमेन होंगी जिनको कि ओवेरियन कैंसर हो सकता है, क्योंकि अभी तक हमने देखा था कि ओवेरियन कैंसर होने के चांसेस कम है, क्योंकि वो मेंस्ट्रुअल साइकिल में आउट हो रही है, बन रही है और निकल रही है, ठीक है। ये उनको हो सकता है ज़्यादा जिनको कि क्या है, पहले से यूट्राइन फाइब्रॉइड है और एंडोमेट्रियोसिस है, पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ है, तो जो अभी हमने पढ़ लिया, इसलिए ज़्यादा इनको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं। इनके भी मैंने अलग अलग करके वो डाल रखे हैं वीडियो, तो आप चाहे तो देख सकते हैं, ठीक है। यूट्राइन फाइब्रॉइड ये प्लेलिस्ट में जाके आपको मिल जाएंगे। तो इसके वजह से भी कैंसर के होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, तो इसलिए उनको क्या करना पड़ेगा, C A one twenty five blood test करवाना पड़ता है ऐसे वुमेन का। अब इसका treatment क्या करा सकते हैं, तो जो मोस्ट सिस्ट होती है वो आना जाना करती रहती है, यानी कि बनती है और खुद ही वो निकलती भी रहती है, ठीक है, अपने आप ही ठीक भी होती रहती है। इसलिए सबसे पहले तो वॉचिंग एंड वेटिंग, यानी कि देखना है उसको और वेट करना है। तो डॉक्टर क्या करते हैं, पेशेंट को मॉनिटर करेंगे और उसकी जो सिस्ट होती है उसको देखेंगे कि वो आउट हुई है कि चांस हुआ है कि नहीं निकलने के। फिर उसमें कुछ मेडिकेशन भी उसमें जो है कोई ज़्यादातर जो होती है इसकी कोई स्पेसिफिक मेडिकेशन नहीं होती सिस्ट को treatment करने के लिए। तो <clears throat> अगर बहुत ज़्यादा पेन है तो फिर उसको कोई मेडिकेशन पेन किलर दिया जा सकता है और बर्थ कंट्रोलर पिल्स भी उसको प्रिस्क्राइब की जा सकती है या अदर हार्मोनल treatment उसको दिया जा सकता है। हार्मोनल treatment जो होता है won't make a cyst go away, ठीक है, बट ये क्या करेगा, जो ये हार्मोनल treatment दिया ये सिस्ट को तो नहीं करेक्ट कर देगा कि जो सिस्ट बन चुकी है उसको तो हटा नहीं सकता, लेकिन क्या करेगा कि जो अदर सिस्ट है उनको नहीं, उन जो न्यू सिस्ट को बनने से क्या करेगा ये रोकेगा। तो हार्मोनल treatment भी इसमें बर्थ कंट्रोल वाली जो treatment है वो भी दे सकते हैं, जो कि हार्मोनल टेस्ट treatment होता है। अब इसमें सर्जरी इसकी जो treatment है इसमें जो होता है ओवेरियन सिस्ट, कुछ ओवेरियन सिस्ट होती है जिसमें किसकी ज़रूरत होती है, सो ये सर्जरी की ज़रूरत होती है। अगर इसमें क्या होता है, किसको होती है सर्जरी की ज़रूरत, जब ये लार्ज हो जाती है और ये अपने आप से मेंस्ट्रुअल साइकिल में नहीं आउट हुई है और, और क्या कर रही है, सीरियस जो होती है सिम्टम दे रही है, लक्षण भी इसके सीरियस गंभीर हो रहे हैं, ठीक है। तो क्या होना, क्या ज़रूरत होती है, सीजर, सीज, इसकी सर्जरी की ज़रूरत होती है, ठीक है। और उनको होती है जो कि क्या, क्या है, नियर, या तो वो मीनोपॉज के नियर है, यानी कि उनको अब मीनोपॉज होने वाला है या फिर उनको मीनोपॉज हो, हो चुका है, तो उनको भी सर्जरी की ज़रूरत होती है अगर उनके पास क्या है सिस्ट है बनी हुई अंदर, तो ठीक है। तो क्योंकि जो सिस्ट होती है are more likely to be cancerous, क्योंकि ये बाद में क्या हो सकती है, कैंसरस में फॉर्म हो सकती है, चेंज हो सकती है, बहुत चांसेस होते हैं, तो इसलिए इसको निकालना ज़रूरी होता है। तो सर्जरी की एडवाइस की जाएगी। तो सर्जन में decide just the just the cyst और there entire cyst, entire cyst. तो वो क्या करेंगे कि पूरी ओवरी को बाहर निकालने के लिए या केवल सिस्ट को निकालने के लिए डिसाइड करेंगे थ्रू दी, मतलब किसके द्वारा, सर्जरी के द्वारा वो डिसाइड करेंगे कि पूरी सिस्ट निकालनी है ये, यानी केवल सिस्ट निकालनी या फिर पूरी ओवरी निकालनी है, तो ये वो डिसाइड करते हैं और सर्जरी के द्वारा वो इसको आ, वो करते हैं, treatment देते हैं, ठीक है। अब जो सर्जरी होती है वो कितने टाइप की होती है, टू टाइप की सर्जरी इसमें हो सकती है। एक तो होती है लेप्रोस्कोपी, जिसमें क्या करती हैं जो वो ये दिस टाइप ऑफ सर्जरी, मतलब ये ज़्यादातर जो होती है इसी सर्जरी को इसको कराया जाएगा, ज़्यादातर परफॉर्म की जाती है, जिसमें क्या किया जाता है, रिमूव कर दी जाती है जो ओवेरियन सिस्ट होती है उसको हटा दिया जाता है। तो डॉक्टर क्या करते हैं, एक वही लेप्रोस्कोप जो होता है, एक लंबा पतला इंस्ट्रूमेंट होता है, ठीक है, तो उसके लिए वो क्या करेंगे, उसको अंदर डालने के लिए एक छोटा सा कट लगाएंगे बेली पे, ठीक है, जहाँ पे मतलब बेली बटन, ठीक है, यानी कि जो लोअर एब्डोमेन होगा वहाँ पर एक छोटा कट लगेगा। फिर उसमें जो कट के थ्रू क्या करेंगे, वही स्मॉल जिसमें ये जो लेप्रोस्कोप है इसको इंसर्ट करेंगे, जिसमें कि ऑलरेडी कैमरा लगा होगा, ठीक है ना। तो उसको वो वहाँ से वो विजुलाइज करेगा, इनसाइड पूरा देखे आएगा अच्छे से कि अंदर उसका देख सकते हैं ओवरी को। और उसमें फिर क्या करते हैं, जो ये होता है लेप्रोस्कोप, उसमें डिफरेंट डिफरेंट औजार और टूल्स लगा सकते हैं। तो उस टूल्स को उसको लगाने के बाद उससे कैमरे से ऑलरेडी दिख रहा है अंदर, तो उससे क्या करते हैं वो रिमूव कर देते हैं, उसको कट करके या इसको वो सिस्ट को पूरी तरीके से अच्छे से वो बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है। तो ये जो होता है इसमें जो पेशेंट होती है वो उसी दिन घर जाने के उसको चांसेस होते हैं, यानी कि ये एक ही दिन में जिस दिन उसने ऑपरेशन कराया उसी दिन वो घर चले जाती है। और जो लेप्रोटमी होती है उसमें क्या करते हैं कि वो भी सर्जन जो होते हैं वन बिगर कट, इसमें एक बैली में क्या करेंगे, यानी कि बैली मतलब लोअर एब्डोमन, मतलब जो होता है एब्डोमन में एक कट लगाएंगे बड़ा, और उससे वो ओवरी तक पहुँचेंगे, यूट्रस तक पहुँचेंगे, ओवरी को देखेंगे और फिर क्या करेंगे वो उसको बहुत अच्छी तरीके से ओपन करके अच्छी तरीके से उसको देख सकते हैं ओवरी को। फिर वो उसमें क्या करते हैं कि उसमें <clears throat> किस तरीके की ओवरी है, किस तर, मतलब सॉरी किस तरीके का वो आ, सर्जरी करनी है उसमें, तो वो ये परफॉर्म करते हैं कि सिस्ट कितनी बड़ी है। तो ये सर्जरी लेप्रोटमी में तो कट लगा के ओवरी तक पहुंच के उस सिस्ट को आउट करेंगे, लेकिन ये डिसाइड तब होता है जब उसका साइज कितना है, तो ये तब होता है, या फिर वो कोई कैंसरस तो नहीं है, फिर उसका treatment मिलेगा उसको, तो जांच करानी पड़ेगी। तो ये तभी डिसाइड होता है कितनी बड़ी सिस्ट है, उसी के हिसाब से सर्जरी डिसाइड होती है, ठीक है। तो कंक्लूजन में वही है, हमने जो अभी तक फर्स्ट वन और फर्स्ट टू देख पार्ट पढ़ा था उसी का यहाँ पे मैंने कंक्लूजन दे रखा। अगर आप चाहें तो बाद में दे सकते हैं, वीडियो will be लेंदी। तो मैं अब क्या करती हूँ, इसको स्टॉप करती हूँ यहीं पर। तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर। तो जाते जाते एक लाइक तो बनता ही है, कमेंट भी बनता है, इसको शेयर भी करिए और सब्सक्राइब भी करिए, और साथ में जो है बताइए कि किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए। तो गुड बाय, टेक केयर। तब।